Hello Pisces, welcome to love with universe. अगर आपकी राशि पाइसिस है यानी मीन राशि है तो चलिए देख लेते हैं लव करियर से रिलेटेड ओवरऑल फरवरी मंथ में यानी फरवरी 2023 में आपकी लव लाइफ में, आपकी करियर लाइफ में ओवरऑल क्या क्या होने वाला है। ये रीडिंग जनरल है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, तो आप सभी से देख सकते हो। आपका एज कुछ भी हो, आप किसी भी धर्म या फिर जाति से बिलोंग करते हो, कोई समस्या नहीं है। सन के ऊपर बेस्ड हो या फिर मून के ऊपर, अगर आप अपने दिल से मन से खुद को पाइसिस मानते हैं यानी मीन राशि के मानते हैं तो आप ये रीडिंग आराम से देख सकते हैं, आपसे रेजोनेट कर सकती हैं। ओके, सो फ्री माइंड होकर आपको रीडिंग को देखना है और पॉजिटिव रहें, नेगेटिव थॉट्स अपने मन में बिल्कुल भी ना लाए। टेन ऑफ पेंटिकल्स, ओके, एक fulfil energy, ace of swords, बहुत अच्छे, द डेविल, एक major arcana, the chariot, also एक major arcana, king of wands, six of cups. So चलिए बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। यहाँ पर है जस्टिस। सो इस टाइम पर आपको जस्टिस मिलता हुआ दिख रहा है मुझे। अगर आपको ऐसा लगता था कि आपकी लाइफ में इनजस्टिस हुआ है आपके साथ, किसी भी चीज़ को लेकर हो सकता है, पर आप कुछ चीज़ें डिज़र्व करते हो पर वो चीज़ आपको नहीं मिला है, किसी भी वजह से हो सकता है, पर आपको वो मिलना चाहिए था। तो इस टाइम पर आपका जो ख्वाहिशें हैं, आपका जो विशेस हैं, आपका जो प्रे हैं, वो यहाँ पर सक्सेसफुल होती हुई दिख रही हैं मुझे। आपका विश कम ट्रू होता हुआ दिख रहा है मुझे। ओके, सो आप जिस भी साइड से जस्टिस मांग रहे थे भगवान से, इस टाइम पर आपको उस साइड से जस्टिस मिलती हुई दिख रही है। ओके, सो इस टाइम पर आपके लाइफ में डिवाइन का इन्वॉल्वमेंट दिख रही है मुझे। कौन कौन से राशि हैं मैं बता देती हूँ। यहाँ पर air sign Gemini Libra Aquarius है, fire sign Aries Leo Sagittarius है, water sign Cancer Scorpio Pisces हैं, earth sign Taurus Virgo Capricorn है। सो यहाँ पर चलिए देख लेते हैं फरवरी मंथ की एक से दस तारीख के बीच में क्या होने वाला है आपकी लाइफ में। सो यहाँ पर है टेन ऑफ पेंटिकल्स। इस टाइम पर आप आपकी लाइफ में एक फुलफिल एनर्जी महसूस करते हुए दिख रहे हो, यानी इस टाइम पर आपको ऐसा लगेगा कि आपके लाइफ में किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। इस टाइम पर आपके लाइफ में अबंडेंस आती हुई दिख रही है। आपके फैमिली में इस टाइम पर बहुत ज़्यादा खुशी विराजती हुई दिख रही है। कुछ फैमिली मैटर्स यहाँ पर सॉल्व होती हुई दिख रही हैं आपके लाइफ में और इस टाइम पर किसी एक चीज़ में आपको गेन होता हुआ दिख रहा है मुझे और आपके करियर के साइड से आपका बहुत ज़्यादा उन्नति होता हुआ दिख रहा है, बहुत सारा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है मुझे। ओके, सो इस टाइम पर आप अपने फैमिली को लेकर कहीं पर घूमने भी जा सकते हो, वहाँ पर जाकर आपको थोड़ा सा पैसा खर्च करना पड़ सकता है आपके फैमिली के पीछे। और यहाँ पर है द चैरियट। इस टाइम पर आप बहुत ज़्यादा दूर की बात सोचते हुए दिख रहे हो। आप इस टाइम पर किसी एक इन्वेस्टमेंट के बारे में सोच सकते हो, कहीं पर कुछ इन्वेस्ट करना पड़ेगा आपको इस टाइम पर या फिर रिसेंट फ्यूचर में इसके बारे में सोचते हुए दिख रहे हो कि आपको कहाँ पर क्या इन्वेस्ट करने से बाद में जाकर यानी उसका रिजल्ट आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव मिलेगा या फिर उसका आउटकम बहुत ज़्यादा पॉजिटिव आएगा। ये इन्वेस्टमेंट किसी भी साइड से हो सकता है, आपके लव लाइफ में भी हो सकता है, आपके करियर में भी हो सकता है। यानी इस टाइम पर आप पैसा इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हो, अपना इमोशन इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हो या फिर अपना टाइम इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हो। ओके, सो कुछ भी हो सकता है। तो चलिए देख लेते हैं फरवरी मंथ के 10 से 20 तारीख के अंदर क्या-क्या होने वाला है आपके लाइफ में। सो यहाँ पर है एस ऑफ स्वॉर्ड्स। यहाँ से मुझे दिख रही है आपको इस टाइम पर डिवाइन की तरफ से कुछ मिलने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो डिवाइन का हाथ है, कुछ ब्लेसिंग्स हो सकता है, ये कुछ ऑफर हो सकता है, कुछ अपॉर्चुनिटी हो सकता है, ये आपके लव लाइफ के साइड से भी हो सकता है, करियर के साइड से भी हो सकता है। पर इस टाइम पर आपको जो मिलने वाला है वो बहुत ज़्यादा एक्सेस मिलता हुआ दिख रहा है, बहुत ज़्यादा मिलता हुआ दिख रहा है। इसके बारे में आपको अंदाज़ा बिल्कुल भी नहीं होगा। यानी इस टाइम पर आपके पास जो भी आएगा, खुशी हो सकता है, पीस हो सकता है, हार्मनी हो सकता है, लव हो सकता है, वो बहुत ज़्यादा आती हुई दिख रही है मुझे। और इस टाइम पर आपके कंधों पे कुछ छोटा बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी आती हुई दिख रही है। ओके, और यहाँ पर है किंग ऑफ वांड्स। इस टाइम पर आप कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट होते हुए दिख रहे हो। ऐसा हो सकता है कि आप किसी को कुछ बातें बहुत ज़्यादा ऑनेस्टी से बता दो, पर आपको इस टाइम पर वो चीज़ें नहीं बताना चाहिए था, या फिर आप इस टाइम पर किसी के साथ फ्रेंडली बिहेव करते हुए दिख रहे हो, सभी से इस टाइम पर बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट होते हुए दिख रहे हो। यानी अगर आपको कुछ चीज़ें अच्छी लगती हैं तो अच्छा है, आप उसको मुंह पर ही बोल दोगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि अच्छी नहीं लग रही है तो इस टाइम पर आप वो भी मुंह पर ही बोलने वाले हो। ओके, और इस टाइम पर आप आपके फैमिली के कुछ हेरिटेज को मेंटेन करते हुए दिख रहे हो। ओके, और चलिए देख लेते हैं फरवरी मंथ के 20 से 28 के बीच में क्या होने वाला है। सो यहाँ पर है द डेविल। इस टाइम पर आपकी लाइफ में कुछ चीज़ों को लेकर आप थोड़ा सा परेशान होते हुए दिख रहे हो, क्योंकि इस टाइम पर कुछ चीज़ों में आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा, उसके बाद जाकर आपको सक्सेस देखने को मिलेगा। ओके, बहुत ज़्यादा शिद्दत से काम करने के बाद, एफर्ट लगाने के बाद, कोशिश करने के बाद उस चीज़ से आपको पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। ओके, और इस टाइम पर आप किसी पर्सन के साथ इंटीमेट कनेक्शन में जुड़ते हुए दिख रहे हो, या फिर अगर आपका कोई पर्सन है तो उनके साथ आपके इस टाइम पर फिजिकल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा इंक्रीज होती हुई दिख रही है। ओके, और यहाँ पर है सिक्स ऑफ कप्स। सो इस टाइम पर आप पास्ट की चीज़ों को लेकर थोड़ा सा इमोशनल होते हुए दिख रहे हो, यानी इस टाइम पर आप पास्ट की किसी पर्सन के बारे में सोच सकते हो या फिर आपके पास्ट के कुछ अच्छे मेमोरीज के बारे में सोच सकते हो, जिसको सोचकर आप इस टाइम पर बहुत ज़्यादा खुश होते हुए दिख रहे हो। इस टाइम पर आपके पास्ट की किसी पर्सन से, आई I mean mean, आपका कोई चाइल्डहुड फ्रेंड हो सकता है या फिर आपका एक्स हो सकता है या फिर आपका कोई बिजनेस पार्टनर हो सकता है जिसके साथ शायद आपने पहले पार्टनरशिप किया था, अभी वो रिश्ता टूट गया है। सो उनके साथ या फिर ऐसा कुछ लोगों के साथ आपका इस टाइम पर मुलाकात हो सकता है जो आपके पास्ट रिलेटेड है। ओके, सो इसके वजह से ही आपके दिल में बहुत ज़्यादा पास्ट की बातें याद आने वाली हैं। सो, चलिए कार्ड्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं, पॉजिटिव रहे। देख लेते हैं से दस तारीख के बीच का आउटकम। सो यहाँ पर है टेन ऑफ कप्स। आप देख सकते हो यहाँ पर भी टेन है, यहाँ पर भी टेन है। सो एक फुलफिल नंबर मुझे दिख रही है। इस टाइम पर आपकी लाइफ में एक फुलफिलनेस भी रहने वाली है और इस टाइम पर आपके पास एक ऑफ़र आती हुई दिख रही है, एक अपॉर्चुनिटी आती हुई दिख रही है, जिसके दौरान आपके जो इमोशन है वो बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो करने वाली है। यानी इस टाइम पर आप बहुत ज़्यादा खुश होते हुए दिख रहे हो इस ऑफ़र को पाकर या फिर इस अपॉर्चुनिटी को पाकर। ओके, और इस टाइम पर आपकी लव लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा रोमांटिक होता हुआ दिख रहा है। अगर आप अपने पर्सन के साथ नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में बहुत दिनों से थे या फिर कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह थी आप दोनों के बीच में, वो इस टाइम पर ठीक होता हुआ दिख रहा है मुझे। और आपके दिल में इस टाइम पर बहुत ज़्यादा शांति, पीस रहती हुई दिख रही है। चलिए देख लेते हैं कि फरवरी मंथ के दस से बीस तारीख के बीच में। ओके, सो यहाँ पर है द जजमेंट. ओके, सो इस टाइम पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपके लिए जस्टिस आया है और इसके बाद यहाँ पर है जजमेंट। ये दो कार्ड एक दूसरे से रिलेट कर रही है। ओके, सो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल कार्ड है जजमेंट का कार्ड। इस टाइम पर आपकी लाइफ में एक न्यू बिगिनिंग होती हुई दिख रही है मुझे, कुछ नया साइकिल स्टार्ट होता हुआ दिख रहा है मुझे, कुछ नेगेटिव साइकिल, कुछ ओल्ड नेगेटिव साइकिल यहाँ पर ख़त्म होती हुई दिख रही है। आप एक न्यू जर्नी स्टार्ट करते हुए दिख रहे हो आपकी लाइफ की तरफ से। इस टाइम पर आप इस कबूतर को देख सकते हो। ये जो है भगवान का जो संदेश है, ये आई मीन डिवाइन का जो ब्लेसिंग्स हैं, ये इस चीज़ को ही दर्शा रहा है।
सो चलिए देख लेते हैं 20 से 28 के बीच का आउटकम। सो यहाँ पर है सेवन ऑफ वांड्स। सो इस टाइम पर इस डेविल एनर्जी आने की वजह से आप यहाँ पर थोड़ा सा ऑप्टिमिस्टिक होते हुए दिख रहे हो। सभी चीज़ों में आप होप बनाए रखने वाले हो, ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। इस टाइम पर आपके मन में एक होप रहेगा, एक आशा रहेगी कि आपका जो काम है वो सही तरीके से हो जाएगा, आपका जो रिज़ल्ट है वो पॉजिटिव आएगा और डेफिनेटली ये अपकमिंग फ्यूचर में पॉजिटिव आने भी वाला है। ओके, आपका जो विश है वो ज़रूर से ज़रूर फुलफ़िल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर जजमेंट और जस्टिस दोनों कार्ड एक साथ आ गई है। सो चलिए देख लेते हैं फरवरी मंथ में ओवरऑल आपको क्या मिलने वाला है। सो यहाँ पर है अबंडेंस। ओके, देखो डेफिनेटली अबंडेंस तो आने ही वाला है, क्योंकि यहाँ पर टेन ऑफ पेंटिकल्स है। एक अबंडेंस तो ज़रूर से ज़रूर फरवरी मंथ में आपके पास आने वाला है। अनएक्सपेक्टेड वे में कुछ मनी का ऑफर आपके पास आता हुआ दिख रहा है मुझे। ओके, सो पैसों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम इस टाइम पर आपके लाइफ में नहीं होती हुई दिख रही है। पैसों से रिलेटेड अगर कुछ भी चीज़ें बहुत टाइम से आपके लाइफ में रुका हुआ था तो वो काम यहाँ पर अच्छे से स्मूथली होता हुआ दिख रहा है। ओके, आपका फरवरी मंथ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव और अच्छी गुजरती हुई दिख रही है। So bye.